Hi guys, welcome to my channel. आज हम जानकारी लेंगे stalopam tablet का फायदा, डोज और साइड इफेक्ट्स क्या है। सो Video स्टार्ट करते हैं। stalopam टैबलेट्स डॉक्टर के पर्चे द्वारा मिलने वाली दवा है जो टैबलेट के रूप में उपलब्ध है। इस दवा का उपयोग विशेष रूप से Depression का इलाज करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा stalopam के अन्य उपयोग चिंता विकार के इलाज के लिए किया जाता है, अत्यधिक चिंता और तनाव जो दैनिक जीवन को बाधित करता है और छह महीने या उससे अधिक समय तक रहता है। stalopam tablet मस्तिष्क में सेरोटोनिन की मात्रा को बढ़ाकर काम करता है जो मानसिक संतुलन बनाए रखने में मदद करता है। पैनिक अटैक और विकार। stalopam tablet का मैन्युफैक्चरर है lupin लिमिटेड और medicine composition है Escitalopram. stalopam दवा stalopam 5 milligrams, stalopam 10 milligrams, stalopam 20 milligrams, stalopam plus और stalopam लाइट के रूप में उपलब्ध है। stalopam का खुराक रोगी के वजन, लिंग, आयु और पिछले चिकित्सकीय इतिहास पर निर्भर करता है। इसकी सही मात्रा इस पर भी निर्भर करता है कि मरीज की मूल समस्या क्या है। stalopam tablet बिना डॉक्टर से कंसल्ट किए नहीं लेना चाहिए। मिस्ड खुराक को जल्द से जल्द लिया जाना चाहिए। छुटी हुई दवा की मात्रा को छोड़ दे अगर यह आपके अगले अनुसूचित खुराक का समय हो गया है। यदि मरीज अधिक मात्रा में डोज ले लिया है तो डॉक्टर से संपर्क करें। पी stalopam tablet का कुछ साइड इफेक्ट्स है। स्खलन विकार, कब्ज, मतली या उल्टी, दस्त, अनिद्रा, सिरदर्द, थकान, ऊँघना, राइनाइटिस, झुनझुनी, गुदगुदी, चुभन, सुन्नता या जलन, पेट दर्द, मुंह सूखना। दोस्तों, stalopam टैबलेट्स का ये साइड इफेक्ट्स ज़्यादा लंबे समय तक नहीं रहता है। अगर ज़्यादा लंबे समय तक रहता है या हालत गंभीर होने पर डॉक्टर से कंसल्ट करें। दोस्तों, ऐसा नहीं कि साइड इफेक्ट्स होगा ही, साइड इफेक्ट्स हो सकता है या नहीं भी हो सकता है। आपको हृदय रोग, जिगर या गुर्दे की बीमारी, ड्रग या शराब की लत है तो stalopam tablet का उपयोग करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श करें। इसके अलावा गर्भावस्था, स्तनपान के समय stalopam टैबलेट्स का सेवन नहीं करना चाहिए। यदि जरूरत होती है तो डॉक्टर से कंसल्ट करें। ड्राइविंग के समय stalopam नहीं लेनी चाहिए क्योंकि इससे नींद आ सकता है। stalopam tablet का ऑल्टरनेटिव medicine ब्रांड मेरी Video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सो गाइज, ये तो थी मेरी छोटी सी Video. Video पसंद आई तो लाइक और शेयर करें।